अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि उर्दू में ख़त कैसे लिखा जाता है, how to write letter in Urdu, Urdu में ख़त या फिर चिट्ठी कैसे लिखते हैं। तो देखिए, ख़त को इंग्लिश में बोलते हैं लेटर, हिंदी में बोलते हैं चिट्ठी और उर्दू में बोलते हैं ख़त और शायद फ़ारसी में बोलते हैं maktoob. तो आप इसको कुछ भी बोल सकते हैं, maktoob, ख़त, लेटर या फिर चिट्ठी, बात एक ही है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको उर्दू में ख़त लिखना नहीं आता है और ख़त लिखने को एग्ज़ाम में 5 नंबर का पूछता है। तो मैं नहीं चाहती आप लोगों के हाथ से बेवजह 5 नंबर छूट जाए, ठीक है। और इसीलिए मैं ये वीडियो अपलोड की हूँ जिसमें मैं आप लोगों को 100% सही और आसान तरीक़ा बताऊँगी, जिसको समझने के बाद आप किसी के पास भी, भाई बहन, अपने अब्बू अम्मी, दोस्त, किसी के पास भी किसी भी मुद्दे पर आप आसानी से ख़त लिख पाएंगे, ठीक है। और आपका 5 नंबर आपके मुट्ठी में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम में 5 नंबर का पूछता है। इसीलिए ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अंत तक देखिएगा और जितना भी मैं ट्रिक बताऊंगी, सही तरीक़ा बताऊंगी, उसको समझ लीजिएगा, ताकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे ख़त लिखने का तो आप आसानी से ख़त लिख कर आ जाएँ और आपके मुट्ठी में 5 नंबर आ जाए। तो सबसे पहले तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुंचे और सभी का भला हो, वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हैं वो वीडियोस को लाइक शेयर वगैरह कर देंगे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप उर्दू में ख़त लिखना शुरू करें तो अपने पेज के, मान लीजिए आप लोगों का पेज है, अपने पेज के दाएँ तरफ से शुरू करना है, ठीक है। और जितना भी मैं ये ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये हर ख़त में रहेगा, प्रत्येक ख़त में, चाहे आप किसी के पास भी क्यों ना ख़त लिख रहे हो, किसी भी मुद्दे पर क्यों ना लिख रहे हो, ये जितना भी मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये प्रत्येक ख़त में आप लोगों को लिखना है। बस आप लोगों को इसको ध्यान में रख लेना है, जितना भी मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ इसको याद कर लेना है। उसके बाद से तो आपका तो मतलब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ख़त आप आसानी से लिख सकते हैं। और ये जो ब्लैक कलर के मार्कर से लिखा गया है ये जो है मुद्दा चेंज होने पर चेंज होगा, टॉपिक चेंज होने पर, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को एक एक कर कर समझाती हूँ। सबसे पहले देखिए आप लोगों को 5 नंबर किस तरह मिलेगा। एग्जामिनर होता है जो कॉपी चेक करता है, वो देखता है कि आप यहाँ पर शुरुआत कैसे किए हैं, मतलब पता डेट वगैरह डाले हैं कि नहीं। यहाँ से आप लोगों को 1 नंबर मिलेगा। दूसरा नंबर आप लोगों को यहाँ से मिलेगा, आप किसके पास ख़त लिखे हैं उसका नाम लिखे हैं कि नहीं। तीसरा नंबर आप लोगों को यहाँ से मिलेगा कि अस्सलाम वालेकुम किए हैं कि नहीं, जिसके पास भी ख़त लिखे उसको सलाम और आदाब किए हैं कि नहीं। तो 3 नंबर, 1 2 3, यहीं से आप लोगों को 3 नंबर मिल जाएगा। उसके बाद से जिस चीज़ के बारे में आप ख़त लिखे हैं, जिस बात का जिक्र करना है आप लोगों को ख़त में, वो मैटर आप देखेगा एग्जामिनर कि आप मतलब सही से लिखे हैं कि नहीं।
मतलब अपने बात का जो जिक्र किए हैं वो आप सही से किए हैं नहीं किए हैं कि नहीं ख़त में, तो ये देखेगा, ठीक है। और शुरुआत भी देखेगा, तो ये इससे आप लोगों को 1 नंबर मिलेगा। तो 1 2 3 4, 4 नंबर यहाँ पे मिल गया। और इंड देखेगा आपका कि आप इंड कैसा किए हैं, आपकी प्यारी बेटी, आपका प्यारा बेटा या फिर आपका फर्मा बरदार बेटा, इंड आप लोगों को अच्छा से कर देना है। तो यहीं से आप लोगों को 5 नंबर मिल जाएगा। देखिए 1 2 3 और ये पूरा 4 और 1 5, ठीक है। तो पूरा 5 नंबर मिलता है, यही एग्जामिनर देखता है और कुछ नहीं। तो आप स्टार्टिंग और लास्ट अच्छा से करेंगे, मतलब जो कुछ भी मैं आप लोग को पॉइंट बताऊंगी वो मतलब अच्छे से लिख पाएंगे, तो बस आप लोग का 5 नंबर तो पक्का है कि आ जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए पेज के दाएं तरफ से शुरू करना है और सबसे पहले आप लोग को क्या लिखना है, इम्तहानी मरकज़। क्या लिखना है, इम्तहानी मरकज़, क्योंकि आप एग्ज़ाम में बैठकर ये ख़त लिख रहे हैं, लेटर लिख रहे हैं, तो शुरू में क्या लिखेंगे, इम्तहानी मरकज़। अगर आप रियल में मतलब ख़त लिख रहे हैं किसी के पास तो इम्तहानी मरकज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, नहीं लिखना है, ठीक है। लेकिन अगर एग्ज़ाम में बैठ कर मतलब आप ख़त लिख रहे हैं तो इम्तहानी मरकज़ तो लिखना बनता है। और उसके बाद से ये कॉमा दे दीजिएगा जिस तरह दिया गया है। उसके बाद आप लिखेंगे शहर, और शहर लिख कर डैश देंगे, लेकिन शहर का नाम नहीं लिखेंगे अगर आप एग्जाम में बैठ कर लिख रहे हैं तो। शहर के नाम के जगह अलिफ बे जीम डाल देना है, ठीक है, शहर का नाम नहीं लिखना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कमेंट करके पूछने लगते हैं कि शहर का नाम डाल देंगे तो कोई दिक्कत तो नहीं है। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि आप लोग का नंबर कट जाए, ठीक है। तो क्या ज़रूरी है रिस्क लेना, उससे अच्छा अलिफ बे जीम लिख दीजिए, शहर का नाम क्या ज़रूरी है लिखना। आगे डेट लिखा जाता है, तो इतना में तो आप लोगों का 1 नंबर मिल जाएगा। उसके बाद से आप जिसके पास भी ख़त लिख रहे हैं उसका नाम लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखी हूँ मोहतरम अब्बा जान, भाई के पास लिख रहे हैं तो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। इस तरह कर कर शुरुआत करना है। और ये देख रहे हैं एक्सक्लेमेशन मार्क, ये आप लोगों को देना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को 1 नंबर मिल जाएगा, 1 1 2 हो गया। उसके बाद से आप लोगों को सलाम और आदाब करना है, तो आप लिखेंगे अस्सलाम वालेकुम, और ये एक्सक्लेमेशन मार्क देना ज़रूरी होता है। जिस तरह मैं लिखी हूँ इसी तरह आप लोगों को लिखना है, अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। और उसके बाद से शुरू में लिखना है, मुझे कल आपका ख़त मिला, जानकर खुशी हुई कि आप सभी लोग खैरियत से हैं, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। ये हर ख़त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, किसी भी मुद्दे पर क्यों ना लिख रहे हो, ये स्टार्टिंग आप लोग इसी तरह कीजिएगा। याद कर लीजिए कि मुझे कल आपका ख़त मिला, जानकर खुशी हुई कि आप सभी लोग खैरियत से हैं, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। इसी तरह आप लोगों को स्टार्टिंग में लिखना है, चाहे कोई किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, ठीक है। और उसके बाद से आप लोगों का मुद्दा चेंज होने पर ये चेंज होता है, जो ब्लैक कलर से लिखी हूँ। जैसे कि ये मैं ख़त लिखी हूँ अपने अबू जान के पास, किस चीज़ के लिए, तो मैट्रिक की तैयारी के बारे में जिक्र की हूँ इस ख़त में। तो यहाँ पर मैं मैट्रिक की तैयारी के बारे में जिक्र की हूँ। देखिए मैं कैसे लिखी हूँ, मेरी मैट्रिक की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है, हाल ही में मैट्रिक का टेस्ट हुआ और आपको जानकर खुशी होगी कि मैं इस टेस्ट में बहुत अच्छे नंबरों से पास हुई और जल्द ही हतमी इम्तहान होने वाला है, यानी कि फ़ाइनल, मैट्रिक का फ़ाइनल एग्ज़ाम होने वाला है। इसीलिए इन दिनों में और भी इन दिनों मैं और भी ध्यान देकर पूरी मेहनत के साथ अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हूँ, ताकि मैं अपनी मेहनत और आपकी दुआ से इंशाअल्लाह मैट्रिक के इस सालाना इम्तहान में यानी कि फ़ाइनल एग्ज़ाम में भी अच्छे नंबरों से कामयाब हो जाऊँ। ज़्यादा क्या अर्ज़ करूँ, बक़िया हालात काबिल शुक्र है। तो देखिए मैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख दी। तो ये जो बात है, ये जो मैं ब्लैक कलर से लिखी हूँ, ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होगा, ठीक है। आप लोगों का कोई और मुद्दा हो सकता है, किसी और चीज़ के बारे में आप लोगों को ख़त लिखने के लिए मिल सकता है। मान लीजिए आप लोगों के एग्जाम में पूछ दिया कि अपने भाई के पास एक ख़त लिखिए जिसमें 200 रुपये की मांग की गई हो। तो अब देखिए यहाँ पर मुद्दा चेंज हो गया, किसके पास ख़त लिखना है तो भाई के पास लिखना है, और क्या है मुद्दा, किस चीज़ के बारे में आप लोगों को ख़त लिखना है, तो 200 रुपये की मांग की गई हो, यानी कि 200 रुपये अपने उस ख़त में अपने भाई से मांगना है, ठीक है। तो यहाँ पर मुद्दा चेंज हो गया। तो आप बिल्कुल शुरुआत इसी तरह रखेंगे, बस ये मोहतरम अब्बा जान की जगह आप लोग मेरे प्यारे भाई लगा दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद अस्सलाम वालेकुम, ये स्टार्टिंग बिल्कुल इसी तरह रखिएगा। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रही हूँ ब्लू कलर वाला याद कर लीजिए, स्टार्टिंग बिल्कुल इसी तरह रहेगा। अब यहाँ से जो आप बात स्टार्ट करेंगे, अब वो 200 रुपये की मांग करेंगे आप। ये जो बात आप लोग मैं लिखी हूँ अब ये चेंज हो जाएगा, ये हट जाएगा, ठीक है। अब आप लोगों का मुद्दा क्या है, 200 रुपये की मांग करना। तो जो 200 रुपये मांगेंगे अपने भाई से वो यहाँ पर लिखेंगे, 200 रुपये की मांग करेंगे, और क्यों मांग रहे हैं आप 200 रुपये, ये सारा चीज़ सारा रीज़न लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो बातें हैं ये मुद्दा चेंज होने पर, टॉपिक चेंज होने पर चेंज होती रहती है। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। और लास्ट में आप लोगों को लिखना है, घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को ढेर सारी दुआएं। ये लास्ट में लिखना ज़रूरी होता है, याद कर लीजिएगा। चाहे किसी के पास भी आप ख़त क्यों ना लिख रहे हो, लास्ट में ये लिख देंगे, याद कर लीजिए। घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को ढेर सारी दुआएं। अब देखिए आप लोगों को लास्ट में क्या करना है, अंत में आप लोग अंत में पेज के बाएं तरफ चली जाइएगा, और बाएं तरफ जाने के बाद अगर आप अब्बा जान के पास ख़त लिखे हैं, यानी कि अपने अब्बू के पास लिखे हैं, तो यहाँ पर लिखिएगा आपकी प्यारी बेटी। अगर आप लड़का है तो लिख दीजिएगा आपका प्यारा बेटा या फिर आपका फर्मा बरदार बेटा, ठीक है। अगर आप अपने भाई के पास ख़त लिखे हैं तो लिखिएगा आपकी प्यारी बहन या फिर आपका प्यारा भाई, अगर आप लड़के हैं तो। और अगर अपने दोस्त के पास ख़त लिखे हैं तो लिख दीजिएगा तुम्हारी प्यारी दोस्त, ठीक है। अगर आप अपने अम्मी के पास ख़त लिखे हैं तो लिखिएगा आपकी प्यारी बेटी या फिर आपका प्यारा बेटा या फिर आपका फर्मा बरदार बेटा, कुछ भी लिख सकते हैं। और उसके बाद आप लोगों को नाम नहीं लिखना होता है, अपने नाम के जगह अलिफ बे जीम डाल देना है, ठीक है। नाम लिखना अलाउ नहीं होता है, तो अपने नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल दीजिएगा। और इस तरह आप एक ख़त लिखकर तैयार कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। I think जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई वो बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आया, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।